भरौल गांव में आग लगने से 18 घर जलकर हुए राख, लाखों का नुकसान, छह मवेशी झुलसे। हनुमान नगर प्रखंड क्षेत्र के भरौल गांव में बुधवार की दोपहर आग लगने से 18 घर जलकर राख हो गए। आग लगी की इस घटना से लाखों रुपए की संपत्ति खाक होने का अनुमान लगाया जा रहा है। आधा दर्जन मवेशी भी झुलसकर जख्मी हो गए। जानकारी के मुताबिक आग लगने की सूचना ग्रामीणों ने बीडीओ मनीष कुमार, सीओ आशीष कुमार, बिशनपुर थाना अध्यक्ष अनुज कुमार को दी। इनकी सूचना पर आग बुझाने वाली गाड़ी घटनास्थल पर पहुंची। ग्रामीणों के सहयोग से आग पर काबू पा लिया गया। अग्निकांड में उमेश यादव का बेटा चंदन यादव व साहेब यादव, चंदेश्वर यादव का बेटा गणेशी यादव, रामदेव यादव का बेटा अनूठ यादव व मनोज यादव, योगेंद्र यादव का बेटा नागेश्वर यादव, कालेश्वर यादव, जागेश्वर यादव, बालेश्वर यादव, नंदलाल यादव व बिंदेश्वर यादव तथा रामस्वरूप यादव का बेटा उमेश यादव व सुरेश यादव का घर जल गया है। सीओ ने इस संबंध में पूछे जाने पर बताया कि राजस्व कर्मचारी मोहम्मद आरिफ को घटनास्थल पर भेजा गया है। वहीं प्रखंड के उप प्रमुख प्रतिनिधि आनंद पाठक ने कहा कि पीड़ित परिवारों की सूची इकट्ठा की जा रही है। पीड़ितों को खाद्यान्न दिया गया है और यथासंभव जो भी सरकारी मदद होगी वो इन सभी को दिलाया जाएगा।